नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Jharkhand के सभी स्कूल 14 जून तक बंद। Jharkhand में पड़ रही भीषण गर्मी को देखते हुए राज्य सरकार ने स्कूलों की गर्मी छुट्टी तीन दिन और बढ़ा दी है। अब स्कूल 14 जून तक बंद रहेंगे। इसके बाद गर्मी की स्थिति को देखते हुए फैसला लिया जाएगा। बता दें, पहले 12 जून से स्कूल खुलना था। शिक्षा सचिव के रवि कुमार द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि Jharkhand में अत्यधिक गर्मी पड़ने और हीट वेव को ध्यान में रखते हुए यह फैसला लिया गया। आदेश में कहा गया है कि राज्य के सभी सरकारी, गैर सरकारी, सहायता प्राप्त, गैर सहायता प्राप्त और निजी विद्यालय 12 से 14 जून तक बंद रहेंगे। शिक्षा सचिव ने कहा है कि इस अवधि में बच्चों की पढ़ाई में होने वाली क्षति की भरपाई के लिए निर्णय लेकर सूचित किया जाएगा। बता दें, अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ, Jharkhand राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ, Jharkhand प्रगतिशील शिक्षक संघ, Jharkhand प्रदेश संयुक्त शिक्षक मोर्चा पासवा, Jharkhand अभिभावक संघ सहित अन्य शिक्षक संगठनों ने शिक्षा सचिव के फैसले का स्वागत किया है। सभी संगठनों ने सरकार से गर्मी को देखते हुए ग्रीष्मावकाश बढ़ाने की मांग की थी। छात्र नेता देवेंद्र महतो सहित अन्य हिरासत में। साठ चालीस नियोजन नीति के विरोध जेएसएसयू छात्र संगठन द्वारा आहूत दो दिवसीय Jharkhand बंद के दूसरे दिन Ranchi के बुड्डू सहित पूरे अनुमंडल क्षेत्र में बंद का व्यापक असर रहा। बंद के समर्थन में छात्र नेता देवेंद्र महतो के नेतृत्व में दर्जनों बाइक से रैली निकालकर बंद को सफल बनाने की अपील की गई। सभी छात्र सरकार विरोधी नारे लगा रहे थे। छात्र संगठनों की रैली के पीछे पीछे पुलिस प्रशासन मुस्तैद होकर ड्यूटी में तैनात रहे। वहीं बंद समर्थकों ने Ranchi टाटा मुख्य मार्ग के एनएच तैंतीस स्थित बुड्डू टोल गेट के समीप सड़क जाम कर सरकार और पुलिस विरोधी नारेबाजी किया। इसी दौरान छात्र नेताओं और पुलिस में झड़प भी हुई। डीएसपी अजय कुमार और थानेदार पंकज भूषण ने छात्र नेता देवेंद्र महतो और उनके समर्थकों को हिरासत में लेकर बुड्डू थाना ले गए। कुछ देर इन छात्र नेताओं को छोड़ दिया गया। Jharkhand में 16 जून तक हीट वेव की चेतावनी। Jharkhand में 16 जून तक हीट वेव की चेतावनी जारी की गई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के Ranchi स्थित मौसम केंद्र ने रविवार को स्पेशल बुलेटिन जारी करके यह चेतावनी दी है। मौसम विभाग ने कहा है कि 11 जून से 15 जून तक Jharkhand में कुछ जगहों पर हीट वेव की स्थिति रहेगी, इसलिए लोगों को विशेष सावधानी बरतने की जरूरत है। विभाग ने कम से कम पाँच जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। बता दें, Ranchi स्थित मौसम केंद्र ने अपने स्पेशल बुलेटिन में कहा है कि सोमवार 12 जून को बाबा नगरी देवघर के अलावा गिरिडीह और कोल्हान प्रमंडल के तीनों जिले, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां में हीटवेव की स्थिति रहेगी। वहीं पलामू प्रमंडल के लातेहार को छोड़कर शेष दो जिलों पलामू और गढ़वा के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है।
विपक्षी दलों की बैठक से पहले सत्रह को पटना में जुटेंगे Jharkhand, बंगाल समेत अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आह्वान पर 23 जून को नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ होने वाली विपक्षी दलों की बैठक से पहले पटना में एक बैठक होनी है। इस बैठक में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी समेत पूर्वी भारत के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल होने की उम्मीद है। हालाँकि यह कोई राजनीतिक बैठक नहीं है। बता दें, पटना में सत्रह जून को जो बैठक होने जा रही है वह पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की स्थानीय समिति की बैठक है। इस बैठक की तैयारी जोरों शोरों से चल रही है। एक अधिकारी ने यह जानकारी दी है। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद में बिहार, पश्चिम बंगाल, Jharkhand, उड़ीसा और सिक्किम शामिल हैं। जुलाई में हो सकती है डुमरी उपचुनाव की घोषणा। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की मृत्यु से खाली हुई डुमरी विधानसभा सीट अब उपचुनाव की तैयारी पूरी कर ली गई है। चुनाव कराने के लिए वीवीपैट, वोटिंग यूनिट, स्याही जैसे आवश्यक चीज़ों का इंतजाम कर लिया गया है। वीवीपैट और वोटिंग यूनिट की चेकिंग चल रही है। Jharkhand के चुनाव पदाधिकारी गिरिडीह और बोकारो के उपायुक्त सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर तैयारियों की समीक्षा भी कर चुके हैं। उन्होंने अपनी रिपोर्ट भारत के चुनाव आयोग को भेज दी है। जुलाई महीने में डुमरी उपचुनाव की घोषणा होने की संभावना जताई जा रही है। वंदे भारत एक्सप्रेस का आज होगा ट्रायल रन। पटना और Ranchi के बीच सफर करने वाले यात्रियों को जल्द ही वंदे भारत ट्रेन की सौगात मिलने वाली है। अब इस ट्रेन का ट्रायल सोमवार को पटना से Ranchi के बीच किया जाएगा। बता दें, ट्रेन अधिकतम 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलेगी। गया और बरकाकाना के रास्ते अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त वंदे भारत ट्रेन का ट्रायल रन किया जाएगा। ट्रायल रन के दौरान यह ट्रेन पटना से सुबह छः बजकर पचपन मिनट पर चलेगी और दोपहर एक बजे Ranchi पहुंचेगी। वापसी में यह ट्रेन दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर Ranchi से खुलेगी और बीस बजकर पच्चीस मिनट पर पटना पहुंचेगी। Jharkhand बंद का दूसरा दिन बांस बल्ली लगाकर छात्रों ने किया सड़क जाम। साठ चालीस नियोजन नीति के विरोध में Jharkhand बंद के दूसरे दिन भी छात्र संगठनों ने विभिन्न जगहों पर प्रदर्शन किया। छात्र संगठनों ने बांस बल्ली से सड़क को जाम कर दिया और जमकर नारेबाजी की। बंद समर्थकों ने कांके चौक, बिरसा चौक, हिनू चौक, डोरंडा चौक समेत रोड में प्रदर्शन किया। हालाँकि बंद को लेकर पुलिस पहले से ही सतर्क दिखी। प्रदर्शन कर रहे जितेंद्र कुमार महतो, संजय महतो को बुट्टी मोड़ में बंद के दौरान गिरफ्तार कर खेलगांव थाना लाया गया। वहीं शहर में गाड़ियों का आवागमन जारी रहा। बता दें कि Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के वाहन पर साठ चालीस नियोजन नीति के विरोध में दस और ग्यारह जून को Jharkhand बंद किया गया। शहर में सुबह से ही गाड़ियों की आवाजाही जारी रही, जबकि बस स्टैंड पर बसों की आवाजाही प्रभावित रही।
Ranchi में पीएलएफआई का नक्सली गिरफ्तार। Ranchi पुलिस ने पीएलएफआई के एक दुर्दांत नक्सली को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस को विभिन्न कांडों में उसकी तलाश थी। गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने रातू इलाके से उसे धर दबोचा है। गिरफ्तार नक्सली से पुलिस गहन पूछताछ कर रही है। बता दें, पुलिस को नक्सलियों के खिलाफ कार्रवाई में रविवार को बड़ी सफलता मिली है। Ranchi पुलिस ने इक्कीस कांडों में वांछित पीएलएफआई का एरिया कमांडर आलोक यादव उर्फ चंद्रशेखर कुमार यादव को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार पीएलएफआई के एरिया कमांडर आलोक यादव ने एक ईंट भट्टा संचालक से पचास हजार रुपये की लेवी की डिमांड की थी। सीएम ग्राम गाड़ी योजना, देवघर एम्स के लिए नहीं देना होगा रोड टैक्स। सरकार ने वाहन स्वामियों को राहत देने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत वाहन चलाने वाले वाहन मालिकों को रोड टैक्स फ्री तो किया ही जाएगा, साथ ही परमिट शुल्क भी निन्यानवे फीसदी राशि कम चुकाना होगा। इसको लेकर जिला परिवहन पदाधिकारी शैलेंद्र कुमार रजक ने देवघर जिला बस ऑनर्स एसोसिएशन वाहन मालिकों के साथ बैठक कर इस योजना के बारे में विस्तार से जानकारी दी है। बता दें, बैठक में सर्वसम्मति से एम्स के लिए वाहन चलाने का निर्णय लिया गया। बैठक में एसोसिएशन की ओर से भी कई बिंदुओं पर इसमें सुधार करने की मांग रखी गई है। बैठक में डीटीओ श्री रजक ने बताया है कि इस योजना के तहत वाहन चलाने वाले वाहन मालिकों को सरकार काफ़ी रियायत देगी। साठ चालीस के खिलाफ साहेबगंज में एनएच अस्सी जाम। साठ चालीस के विरोध और खतियान आधारित नियोजन नीति लागू करने की मांग को लेकर लगातार दूसरे दिन भी आदिवासी छात्र छात्राएं अड़े रहे। छात्र छात्राएं रविवार सुबह टोली बनाकर शहर में घूम घूम कर बंद कराने की अपील करते हुए लोगों से उनका समर्थन का आह्वान किया। छात्रों ने साहेबगंज के एनएच अस्सी को जाम करते हुए आवागमन पूरी तरह से बाधित कर दिया। यही हाल जिले के अन्य प्रखंडों का भी रहा। छात्रों ने स्टेशन चौक, ग्रीन होटल, टमटम स्टैंड, पूर्वी फाटक, सुभाष चौक और साक्षरता चौक को बैरिकेडिंग कर जाम कर दिया गया। कोई भी सवारी या स्थानीय लोग कहीं से भी नहीं निकल सके हैं। धन्यवाद।